नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में जानेंगे किस तरह आप अपने परिवार के मदद से अपना इनकम टैक्स बचा सकते हो। जी हाँ दोस्तों, किस तरह से आप अपने पेरेंट्स की मदद से या अपने वाइफ की मदद से या फिर अपने बच्चों की मदद से अपना इनकम टैक्स किस तरह से आप बचा सकते हो, इस वीडियो में एक एक करके जानेंगे। तो बने रहिएगा इस वीडियो में। मैं हूं सीए हेमंत और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Ssaral Finance. अगर आप इस चैनल पर नए हैं, मुझे पहली बार देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा, क्योंकि मैं लेके आता हूँ वीडियोस टैक्स के ऊपर में, इन्वेस्टमेंट के ऊपर में और फाइनेंस के ऊपर में, जिसमें होता है फायदा हम सभी लोगों का। आइए सबसे पहले ये जानते हैं किस तरह से हम अपने पेरेंट्स के मदद से अपना इनकम टैक्स बचा सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपके पेरेंट्स नॉन टैक्सेबल कैटेगरी को बिलोंग करते हैं या फिर वो आपके बनिस्बत लोअर टैक्स ब्रैकेट में आते हैं जब वो अपनी रिटर्न फाइल करते हैं, तो आप कुछ पैसे उनको गिफ्ट करके अपना इनकम टैक्स काफी हद तक बचा सकते हो। पेरेंट्स को पैसे गिफ्ट करने से किसी को भी गिफ्ट टैक्स नहीं लगता है। तो अगर आप कुछ पैसे अपने पेरेंट्स को गिफ्ट करते हो और वो पैसे या तो सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम में लगा देते हैं या फिर वो एफडी करा देते हैं, तो उस पर जो इंटरेस्ट मिलता है उसको वो अपनी रिटर्न में एज इनकम शो करके नॉन टैक्सेबल लिमिट का या लोअर टैक्स ब्रैकेट का बेनिफिट अपनी रिटर्न में ले सकते हैं। मान लीजिए आप 30% ब्रैकेट में हो, तो जो भी इंटरेस्ट इनकम आपको रिसीव होता है उस पर आपको 30% टैक्स देना पड़ेगा। पर अगर आप यही पैसा अपने पेरेंट्स को गिफ्ट कर देते हो और उस पर वो इंटरेस्ट कमाते हैं, तो वो अपनी इनकम टैक्स रिटर्न में 5 लाख रुपए तक का बेनिफिट ले सकते हैं बिना कोई टैक्स दिए। फर्दर सीनियर सिटीजन्स को सेक्शन 80 टीटीबी में पचास हजार रुपए तक एफडी से इंटरेस्ट पे टैक्स माफ है। और अगर अपनी बात करें तो ये अमाउंट सिर्फ दस हज़ार रुपये है। दूसरा तरीका आप ये अपना सकते हो कि मान लीजिए आपके पेरेंट्स रिटायर्ड हैं और वो कोई काम नहीं करते हैं और उनकी कोई इनकम भी नहीं है, आप लोग एक साथ एक घर में रहते हो, आप नौकरी भी करते हो और, और आपको जो सैलरी मिलती है उसमें आपको एचआरए भी मिलता है, तो आप अपने पेरेंट्स के नाम पे एक रेंट एग्रीमेंट बनाइए, उनको रेंट का चेक दीजिए हर महीना और वो अपनी इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करेंगे as income from house property. Rental income वो अपनी रिटर्न में दिखाएंगे, 5 लाख रुपए तक उनको कोई टैक्स नहीं लगेगा और आप अपनी रिटर्न में एज एचआरए रेंट का बेनिफिट उठा पाएंगे। तीसरे तरीके की बात करें तो आप अपने पेरेंट्स के नाम पे हेल्थ इंश्योरेंस भी ले सकते हो और अगर आप हेल्थ इंश्योरेंस लेते हो अपने पेरेंट्स के नाम पे तो सेक्शन 80D में आप उसका बेनिफिट उठा सकते हो टैक्स बचाने के लिए। अगर आपके पेरेंट्स सीनियर सिटीजन है तो सेक्शन 80D में आपको पचास हजार रुपए तक का प्रीमियम दिया हुआ का डिडक्शन आप क्लेम कर सकते हो और अगर आपके पेरेंट्स सीनियर सिटीजन नहीं है तो पच्चीस हजार रुपए तक का आप सेक्शन 80D में एडिशनल डिडक्शन क्लेम कर सकते हो। सेक्शन 80D में आप खुद अपने और अपने परिवार के लिए पच्चीस हजार रुपए तक का बेनिफिट क्लेम कर सकते हो। तो अगर आपके पेरेंट्स सीनियर सिटीजन है तो आपको एडिशनल पचास हज़ार का बेनिफिट मिल जाता है। तो टोटल सेक्शन एटी डी का बेनिफिट आपका खुद का पच्चीस हज़ार और सीनियर सिटीजन पेरेंट्स का पचास हज़ार, टोटल मिलकर पचहत्तर हज़ार तक आप डिडक्शन क्लेम कर सकते हो सेक्शन एटी डी में। तो ये तीन तरीके हैं जिससे आप अपने पेरेंट्स की मदद से अपने और अपने परिवार का इनकम टैक्स प्लान करके बचा सकते हो। अब हम बात करते हैं किस तरह से हम अपने वाइफ की मदद से अपना इनकम टैक्स बचा सकते हैं। तो अगर आप होम लोन लेके घर खरीदने की सोच रहे हैं तो होम लोन हमेशा जॉइंट नेम में लीजिए। इससे आपको ये फायदा होगा कि आप सेक्शन 24 में इंटरेस्ट का बेनिफिट और सेक्शन 80 सी में प्रिंसिपल का बेनिफिट दोनों मिलके ले सकते हैं अपनी अपनी रिटर्न में। तो हस्बैंड और वाइफ दोनों डेढ़ डेढ़ लाख रुपए का बेनिफिट अपनी अपनी रिटर्न में ले सकते हैं और सेक्शन 24 में जो दो लाख रुपए का इंटरेस्ट का बेनिफिट मिलता है वो भी वो दोनों दो दो लाख रुपए का अपनी अपनी रिटर्न में बेनिफिट ले सकते हैं। तो इस तरह से टोटल बेनिफिट आपको और आपकी वाइफ को मिला के सात लाख रुपए का हो जाता है। दूसरा दोस्तों, कुछ लोगों को ये कंफ्यूजन है कि जो पैसा आप अपनी वाइफ को गिफ्ट करते हो और वो आपकी वाइफ कहीं इन्वेस्ट करती है और उस पे जो इंटरेस्ट या किसी भी तरह का इनकम कमाती है वो उनकी इनकम कहलाती है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आप अपने वाइफ को पैसा गिफ्ट करते हो तो उस पे जो भी इनकम आपकी वाइफ जनरेट करती है वो इनकम इनकम टैक्स के नियम के मुताबिक आपके इनकम में क्लब होगी और आपको उसके ऊपर में टैक्स देना होगा। इस इनकम टैक्स के प्रावधान से अगर बेनिफिट लेना है तो आप छोटा सा काम है कि ये कर सकते हो कि आप जो पैसा अपनी वाइफ को गिफ्ट देते हो वो गिफ्ट ना दे के लोन के तौर पे दे दीजिए और उस पर एक नॉर्मल बैंक रेट का जो इंटरेस्ट होता है वो इंटरेस्ट भी चार्ज कर ली। मान लीजिए अभी साढ़े पाँच या छः परसेंट का नॉर्मली बैंक पे इंटरेस्ट रेट चल रहा है तो आप छः परसेंट पे अपनी वाइफ को लोन दीजिए और वो पैसा अगर वो इन्वेस्ट करती हैं और उस पर छः परसेंट से ज़्यादा इनकम कमाती हैं तो जो डिफरेंस का जो इनकम है वो उनका इनकम ही कहलाएगा। एग्जाम्पल के तौर पे छः परसेंट पे आपने उनको लोन दिया और उन्होंने म्यूचुअल फंड में पैसा लगा दिया वो जिसपे उनको एवरेज रिटर्न जो मिलता है वो दस परसेंट का मिलता है, तो चार परसेंट का ये जो एडिशनल बेनिफिट है ये आपकी वाइफ की ही इनकम में जुड़ेगा और वो उस पर इनकम टैक्स का जो नॉर्मल एग्जेम्पशन लिमिट है उसका बेनिफिट उठा सकती हैं। तीसरा, अगर किसी की वाइफ अगर पढ़ाई कर रही हैं, हायर स्टडीज़ कर रही हैं, तो आप अपने वाइफ के नाम पे एडुकेशन लोन ले सकते हैं और उस एडुकेशन लोन पे जो भी आप इंटरेस्ट दोगे उसका बेनिफिट आप अपना इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करते वक्त उठा सकते हैं। एडुकेशन लोन पे इंटरेस्ट रिपेमेंट का बेनिफिट आप आठ साल तक उठा सकते हो जिस साल से आप इंटरेस्ट देना चालू करते हो। तो दोस्तों ये तीन तरीके थे जिसमें आप अपनी वाइफ की मदद से अपने और अपने परिवार का इनकम टैक्स प्लान करके बचा सकते हो। अब लास्ट में दोस्तों हम पता करते हैं किस तरह से हम अपने बच्चों की मदद से अपना इनकम टैक्स बचा सकते हैं। दोस्तों आप अपने बच्चों के नाम पे पीपीएफ अकाउंट खोल सकते हो, कोई यूलिप पॉलिसी ले सकते हो, म्यूचुअल फंड ले सकते हो, या फिर उनके नाम पे किसी तरह का कोई इंश्योरेंस भी ले सकते हो। और जो भी पैसा आप इसमें इन्वेस्ट करते हो, आप सेक्शन 80 सी में उसका बेनिफिट उठा सकते हो। हालांकि इन पैसों से जो भी इनकम होगी आपके बच्चे को, वो इनकम आपके इनकम के साथ में क्लब होगी। पर अगर आप पीपीएफ का चयन करते हो तो पीपीएफ एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिसमें जो भी पैसा आप लगाते हो और उस पर जो भी इनकम होती है वो टैक्स फ्री होता है। इसीलिए मैं हर किसी को ये जरूर सजेस्ट करता हूँ कि अगर आपका बच्चा माइनर है तो आप उसके नाम पे एक पीपीएफ अकाउंट जरूर खोलिए। इससे एक तो फोर्स सेविंग होगी, प्लस साथ में जो भी पैसा आप इसमें लगाओगे वो हर लेवल पे टैक्स फ्री होगा। इसके अलावा आप अपने बच्चों के नाम पे सेविंग्स बैंक अकाउंट खोल सकते हो। बच्चों के सेविंग्स अकाउंट में डेढ़ हजार रुपए तक का ब्याज का आप डिडक्शन क्लेम कर सकते हो, क्योंकि डेढ़ हजार रुपए तक का ब्याज पर चाइल्ड इनकम टैक्स में एग्जेम्प्ट होता है। जिस तरह से आपको दस हजार रुपए की छूट मिलती है सेविंग्स बैंक इंटरेस्ट पे, सीनियर सिटीजन्स को एफडी के इंटरेस्ट पे पचास हजार रुपए तक की छूट मिलती है, उसी तरह माइनर बच्चों को डेढ़ हज़ार रुपये तक का सालाना छूट मिलता है सेविंग्स बैंक इंटरेस्ट पे। तो आपके घर में जितने भी बच्चे हैं उनके नाम पे एक सेविंग्स बैंक अकाउंट खोलिए और डेढ़ हज़ार रुपये तक पर चाइल्ड आप डिडक्शन क्लेम कर सकते हो सेविंग्स बैंक इंटरेस्ट का। इसके अलावा आप अपने बच्चों के लिए जो भी स्कूल फीस देते हो, ट्यूशन फीस देते हो, उसका बेनिफिट आप सेक्शन एटी सी में ले सकते हो डेढ़ लाख रुपए तक। साथ ही अगर आपका बच्चा इतना बड़ा है कि वो हायर स्टडीज़ कर रहा है तो उनके लिए भी आप एजुकेशन लोन अगर लेते हैं तो एजुकेशन लोन पे आप जो भी इंटरेस्ट पे करते हो आठ साल तक उसका बेनिफिट ले सकते हो, जिस साल से आप इंटरेस्ट रिपेमेंट चालू करते हो। तो ये कुछ तरीके थे जिससे आप अपने बच्चों की मदद से अपना इनकम टैक्स प्लान करके बचा सकते हो। तो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी मददगार रहेगा और अब आप अपने परिवार के मदद से अपना इनकम टैक्स काफ़ी अच्छी तरीके से प्लान कर पाएंगे, बचा पाएंगे अपना इनकम टैक्स लीगल तरीके से, ताकि आप जो सरकार को टैक्स दो वो सबसे कम से कम हो।